प्यारे दोस्तों को मेरे नमस्कार। मैं तोषण साहू आज आपके सामने भाषा की महत्वपूर्ण टॉपिक लाया हूँ, वर्ण विचार का एमसीक्यू क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है दोस्तों, आपको पता होगा तो जल्दी से जल्द कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। पहला ऑप्शन दिया है शब्द, व्यंजन, स्वर, वर्ण। दोस्तों भाषा की छोटी इकाई होती है वर्ण। वर्ण के उच्चारण के जो समूह होता है उसे वर्णमाला कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, इन वर्णों को स्वर तथा व्यंजन में बांटा जाता है। क्या क्या किया जाता है? दो भागों में बांटा जाता है, स्वर और व्यंजन में बांटा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला किसे कहते हैं? शब्द समूह को, वर्णों के समूह संकलन को, शब्द गणना को, वर्णों के व्यवस्थित समूह को। बताइए दोस्तों, वर्णमाला भी बताया हूँ पिछले क्वेश्चन में। वर्णमाला कहा जाता है वर्णों के व्यवस्थित समूह को। आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कंठ ध्वनियाँ कौन सी है? कंठ ध्वनियाँ जो कंठ से निकलती है, क ख, ऑप्शन दिया है क ख, य र, च ज, ट ण। कौन सी है दोस्तों, जल्दी बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा अ। हम जब बोलते हैं क ख तो क्या गले से निकलता है, कंठ से निकलता है, क ख है ना। अब य र ये नहीं लिखा, च ज ये भी नहीं है, ट ण ये भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। स्थान के आधार पर बताइए कि मूर्धन्य व्यंजन कौन सी है। मूर्धन्य व्यंजन कौन सी है दोस्तों, चलिए बताइए। ऑप्शन दिया है ग घ, ज झ, ट ड ढ, प फ। कौन सा है आंसर? मूर्धन्य जब हमारा जीभ मुड़ के ऊपर तालु को टच करती है उसे मूर्धन्य बोला जाता है। कब करती है बताइए, कब, कौन शब्द बोलने के साथ करती है? ड ढ। क्या कहती है? ड ढ। आंसर हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अल्प प्राण वर्ण कौन से है? अल्प प्राण ऑप्शन दिया है अ आ, क ग, थ ध, भ फ। तो आंसर क्या होगा दोस्तों? अल्प प्राण मैं बता दूं अल्प प्राण क्या होता है दोस्तों, जिसे बोलने में आवाज़ कम निकलती है या फिर हमारे मुंह से हवा कम पास होती है उसे अल्प प्राण कहा जाता है। जैसे कि क ग, आंसर बी हो जाएगा क ग। जैसे कि आ आ आवाज़ तेज हो रहा है, थ ध फ भ, तो आवाज़ हमारा तेज हो रहा है इन शब्द बोलने में। क ग। ठीक है, आराम से बोला जा रहा है, जिसमें ताकत नहीं लगा रही है ना हवा पास नहीं हो रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? नासिक्य व्यंजन जो हमारे नाक से बोला जाता है, श, य, ग, ज, कौन सा है? श, श को बोलने में कोई नाक से कोई वो हो रहा है क्या? हमारे एक सिंगर है हिमेश रेशमिया, उसके हिसाब से मत देखो, नहीं तो सभी नाक से निकलेगा। <laughs> इससे अच्छा अपना दिमाग लगाओ, क्योंकि हिमेश रेशमिया हमेशा नाक से ही गाते हैं। तो हम उसको छोड़ दो, अब यहाँ पॉइंट पे आओ। तो निम्न में से नासिक्य व्यंजन कौन सा है? चलिए बताइए। इसका आंसर हो जाएगा य। क्या हो जाएगा? य, आंसर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए आई वर्ण क्या कहलाते हैं? ए आई वर्ण क्या कहलाता है? ए आई, ए आई। देखिए ऑप्शन दिया है नासिक्य, मूर्धन्य, ओष्ठ्य, कंठ, तालव्य। कौन सा है ए आई? देखिए देखिए, अगर आपको पता हो तो ज़रूर बताइएगा। इसका आंसर आंसर हो जाएगा ए आई, कंठ से निकल, कंठ और तालव्य दोनों से हो रहा है। ए आई, ए आई, तालु को भी टच कर रहा है, ए आई, ए आई है ना, ए आई। तो आप तीन चार बार रिपीट कर कीजिएगा ए आई, तो कंठ से और तालव्य से टच करते हुए निकल रहा है। क्या करते हुए? कंठ और तालव्य से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन से हैं? अयोगवाह वर्ण बोल रहे हैं, तो हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन सा है? ऑप्शन दिया है अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, अम, आहा। बताइए दोस्तों, अगर पता हो तो जरूर जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। इसका आंसर हो जाएगा डी, अम, आहा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से बताइए कि किस शब्द में द्वित्व व्यंजन है? द्वित्व व्यंजन है। देखिए ऑप्शन दिया है पुनः, इलाहाबाद, दिल्ली, उत्साह। द्वित्व व्यंजन कौन सा है इसमें बताइएगा। इसका आंसर हो जाएगा सी, दिल्ली। दिल्ली में द्वितीय व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स, श, श, ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? प्रकंपी, स्पर्शी, संघर्षी, स्पर्शी संघर्षी। इसका आंसर क्या है दोस्तों? दसवां क्वेश्चन नंबर दसवां का आंसर बताइए। श, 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 ह कौन से व्यंजन कहलाते हैं? इसका आंसर हो जाएगा सी, संघर्षी। ठीक है, प्रकंप प्रकंपित में आएगा र आएगा, और स्पर्शी में क्या आएगा? जो स्पर्श करते हुए जाएगा उसको स्पर्शी व्यंजन बोलते हैं, स्पर्श वाला।
क ख ग घ, ये सब चीज़ आएगा। स्पर्शी संघर्षी में आएगा फ स ह ज स। इसको आप अपने नोटबुक में जरूर नोट कीजिएगा। देखिए फिर एक बार देखिए, प्रकंपी में आएगा र, र आएगा प्रकंपी में, स्पर्शी में आएगा क ख ग घ ट ढ, और संघर्षी में आएगा स स स ह, ठीक है। और स्पर्श संघर्षी में आएगा कौन सा आएगा? स्पर्श संघर्षी में च छ ज झ, ये क्या है? स्पर्श संघर्षी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न ग्यारहवा है, निम्न में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी है? नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी है दोस्तों? ख ग उ उ ए औ स स। इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए ख ग। ख ग क्या है? नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा घोष वर्ण है? घोष वर्ण ख च म थ। बताइए घोष वर्ण कौन सा है? देखिए दोस्तों, घोष किसे बोला जाता है? ध्वनि के उच्चारण में तंत्रिकाओं के कंपन की प्रक्रिया होती है। जो तंत्रिकाएं हमारे बोलने की, वो क्या कंपन करती है। इस कंपन के कारण वर्ण के उच्चारण के साथ जो तरंग निकलती है वायु के साथ बाहर आती है, उन्हें घोष कहा जाता है। जैसे कि कुछ भी शब्द बोलते हैं तो हमारे शरीर में जो कंपन होती है, तंत्रिका तंत्र में कंपन होता है, उसके जो वायु बाहर आते हैं ना, उसे हम क्या बोलते हैं? घोष वर्ण बोलते हैं। इसको दो भागों में बांटा जाता है, सघोष और घोष, अघोष, ठीक है। इसको दो भागों में क्या किया जाता है? बांटा जाता है, सघोष और अघोष, ये दो प्रकार के होते हैं ना। तो घोष वर्ण किसे कहा जाता है? ख नहीं है, च नहीं है, म। देखिए म, हमारे मुंह पूरा खुल रहा है और कंपन हो रहा है हमारे शरीर में। थ, थ को बोलने में भी कम हो रहा है, लेकिन देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी, म, घोष का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अमानक वर्ण है? अमानक वर्ण ख घ म ध। ऑप्शन दिया है ख घ म ध। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सी, म। म क्या है? अमानक वर्ण है। क ग ज फ ध्वनियाँ किसकी है? किसकी है क ग ज फ ध्वनियाँ? ऑप्शन दिया है संस्कृत की, अरबी फारसी की, अंग्रेजी की, दक्षिणी भाषाओं की। बताइए दोस्तों अगर पता हो आपको तो। इसका आंसर हो जाएगा आंसर बी, अरबी और फारसी की ध्वनियाँ हैं क ग ज फ, ठीक है। और थोड़ा अरबी अरबी शब्द भी देख लो। अरबी शब्द होता है आदमी, इनाम, किताब, कर्ज, मजबूर, कीमत, फैसला, कुर्सी, किस्मत इत्यादि। ये क्या है? अरबी भाषा है। और क्या है? फारसी देख ले। फारसी क्या होता है? आवाज़, आईना, कबूतर, चेहरा, जोश, सरकार, मुर्दा, मुफ्त, सौदागर इत्यादि क्या होता है? फारसी भाषा होता है। और अंग्रेजी भाषा क्या होता है? College, station, cycle, radio, doctor, professor, post card, machine इत्यादि। ये क्या है? अंग्रेजी भाषा होता है। इसी प्रकार अलग अलग भाषाएं जो मिलकर बनाती है। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है? देखिए हिंदी में मूलतः वर्णों की संख्या कितनी है दोस्तों? देखिए दोस्तों, यहाँ पर हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितना है? पैंतालीस वर्ण होते हैं उच्चारण के आधार पर, जिसमें दस स्वर और पैंतीस व्यंजन है। एवं लेखन के आधार पर क्या होता है? बावन वर्ण होते हैं। क्या इसमें मूलतः पूछे तो आंसर क्या हो जाएगा? बावन हो जाएगा, जिसमें होता है तेरह स्वर होता है, पैंतीस व्यंजन होता है और चार संयुक्त वर्ण होता है मेरे दोस्तों। तो आप इसको नोटबुक में जरूर नोट कीजिएगा। अगर आपको पूछा जाए कि हिंदी में उच्चारण के आधार पर कितने वर्ण है, तो उच्चारण के आधार पर कितना हो जाता है? पैंतालीस हो जाता है, जिसमें क्या होता है? दस स्वर होता है और पैंतीस व्यंजन होता है। ठीक है, लेकिन लेखन के आधार पर होता है बावन हो जाता है, जिसमें तेरह स्वर होता है, पैंतीस व्यंजन हो जाता है और चार संयुक्त व्यंजन हो जाता है। तो आप यहाँ पर मूलतः वर्णों की पूछा है तो इसमें आ जाएगा बावन आ जाएगा दोस्तों। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छह ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? मूल स्वर, घोष वर्ण, संयुक्त वर्ण, तालव्य। छ छ छ। देखिए ध्यान से पढ़िए और चार से पांच बार रिपीट कीजिए। छ किसके अंतर्गत आ रहा है? एक बार ऑप्शन और देख लीजिएगा। ऑप्शन ए है मूल स्वर, घोष वर्ण, संयुक्त वर्ण, तालव्य। दोस्तों छ क्या है? संयुक्त वर्ण में आएगा। किसमें आएगा? संयुक्त वर्ण, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश के छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? छ का देखिए किस वर्ण के बाद आएगा? ऑप्शन दिया है क, छ, त्र, ज्ञ। किस वर्ण के बाद आता है? वो मिक्स वर्ण, संयुक्त वर्ण जो पूछा वही है, आपको घुमा के ऐसी क्वेश्चन दिया जाएगा। तो किस वर्ण से बनने से होता है? ऑप्शन दिया ए, क, छ, छ। ठीक है, क आता है, क के बाद छ आता है। ठीक है, क, छ ऐसे टाइप के, मतलब इसके इंग्लिश में क्या होगा? क, एस, सी, ए। ठीक है, तो क्या है ये, क्या हो जाता है? हिंदी शब्दकोश, शब्दकोश पूछ रहे हैं ना, शब्दकोश के छ का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? तो क्या आता है? क के बाद। ठीक है, इसका स्पेलिंग ऐसा होता है, है ना।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञ वर्ण किस वर्णों के संयोग से बना है? ज्ञ ऑप्शन दिया है ज य, ज य, ज ध, ज व य। क्या है, किससे बनता है बताइए, बताइए दोस्तों। इसका आंसर हो जाएगा बी, आधा ज प्लस य। इससे क्या होता है? ज्ञ य, ज ज्ञ ज्ञ ज्ञ, ठीक है। तो आप पांच बार रिपीट कीजिएगा तो आंसर ऑटोमेटिक आपके हाथ में होगा और आप नोटबुक में ज़रूर नोट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अघोष वर्ण कौन सा है? अघोष वर्ण कौन सा है? सबसे पहले तो हमें अघोष वर्ण क्या होता है उसको पता करना है। तो मैं अघोष वर्ण की परिभाषा बता देता हूँ। ध्वनियों के उच्चारण में स्वतंत्रियाँ दूर दूर रहती हैं। ध्वनियों के उच्चारण में क्या स्वतंत्रियाँ दूर दूर रहती हैं तथा वायु स्वर तंत्रियों में बिना कंपन के निकल जाती है। क्या है? बिना कंपन के निकल जाती है। वायु में स्वर क्या है ना, निकल जाती है। व्यंजन वर्ण का, व्यंजन वर्ण का पहला है, दूसरा तथा स, श उष्ण वर्ण अघोष है। क्या श, श क्या है? उष्ण वर्ण अघोष होता है। तो इसमें देखिए श कहीं पास है क्या? ऑप्शन नंबर डी, इसमें क्या है? श अघोष वर्ण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घ का उच्चारण स्थान कौन सा है? घ, घ ऑप्शन दिया है मूर्धा, कंठ, तालु, दंत। देखिए घ, जाहिर सी बात है दो बार रिपीट करेंगे इसमें आंसर आ जाएगा घ, घ, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी, कंठ। ये दोस्तों मूर्धा का अब मैं सबको बारी बारी से बता देता हूँ कि मूर्धा का उच्चारण कौन कौन से शब्द आता है, वर्ण आता है, ठीक है। मूर्धा में वर्ण आता है ट वर्ण वर्ग आता है, जैसे कि ट, ठ, ढ, ढ़, ण। क्या है, क्या है? मूर्धा का है। जब हम जीभ को मोड़ के ऊपर तालु में टच करते हैं, जैसे कि ट, ठ, ड, ढ, ण, ठीक है। अब उसके बाद आ जाएगा कंठ। कंठ का तो मैं बता दिया ना, जैसे कि देख ले क वर्ग आता है कंठ में, क, ख, ग, घ, अंगा, क्या ये है? ये क्या है? कंठ का। अब आ जाएगा तालु। तालु में क्या च वर्ग आता है, च, छ, ज, झ, इ, क्या च, छ, ज, झ, इ, ठीक है। ये क्या है? तालु का है। अब आ जाएगा दंत। दंत में क्या होता है? जब दांत से टच होता है त, त वर्ण, इसमें त वर्ण आता है, त, थ, द, ध, न। देखिए दोस्तों, आपको मेरा इस हिंदी का वर्ण विचार कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। कैसा लगा मेरा आज का वीडियो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।